नमस्कार, मैं हूँ Kumar Gajendra. JANPATH on the spot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है, जहाँ आप हमें सुन सकते हैं। अभी इंसुलिन का ड्रामा बंद नहीं हुआ था कि जो आम आदमी पार्टी के फ्रंट फुट पे खेल रहे Sanjay Singh, जी हाँ तिहाड़ी Sanjay Singh ने एक और आरोप प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को टार कर, टारगेट करते हुए लगा दिया। इतना झूठा और इतना फर्जी आरोप लगाया कि सचमुच देखकर और सुनकर हँसी आने लगी। बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आम आदमी पार्टी के ये जो तिहाड़ से लौटे हुए लोग हैं, इस तरीके से पेश आ रहे हैं, इस तरीके से प्रस्तुत करने की कोशिश कर रहे हैं जैसे हिंदुस्तान के अंदर अब कोई कानून बचा नहीं है, संवैधानिक कोई संस्थान नहीं बचा है, किसी तरीके की कोई ऐसी व्यवस्था नहीं है। ये तो अब एक तरीके से तालिबान बन चुका है। क्या कहें, बहुत बड़ी ये जिस तरीके से ये प्रस्तुत किया जा रहा है, सचमुच ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। लेकिन ये जो देशद्रोही हैं, ये देश के अंदर जो जनता ने इन्हें चुनकर जो गलती की थी, ये देशद्रोही अब बहुत महँगे साबित होने लगे हैं। क्योंकि अब क्या किया जाए कि ये किस तरीके की चीजें पैदा कर रहे हैं। आज जो Sanjay Singh है, उन्होंने आरोप लगाए बहुत ही गंभीर तरीके के और बहुत तुच्छ राजनीति का एक नमूना इसे कहा जा सकता है। देखिए, पहले तो ये सुनिए कि जो अरविंद केजरीवाल हैं वो बेहद तकड़े वाले भ्रष्टाचारी हैं, वो एनार्किस्ट हैं। देश के अंदर हंगामा करना केवल और केवल उनकी नीति रही है और वो देश को बदनाम करने के लिए बाहर से, विदेशों से, आतंकवादियों से पैसा लेते हैं। ये सारी चीजें खुलकर सामने आ चुकी है। ये हम नहीं कह रहे, ये सिख फॉर जस्टिस का आतंकवादी गुरपतवंत सिंह पन्नू 133 करोड़ रुपया लेने का आरोप अरविंद केजरीवाल पर सीधे-सीधे लगा चुका है। कई करोड़ रुपए, करीब 100 करोड़ से ऊपर जो है सुकेश चंद्रशेखर जो महाठग है, तिहाड़ जेल के अंदर बंद है, वो अरविंद केजरीवाल से देने के, अरविंद केजरीवाल को देने के लगा चुका है। घी का टिन यानी कि 1 करोड़ रुपया, ये कोड वर्ड अरविंद केजरीवाल का था, इसका भी खुलासा हो चुका है। और अब सुकेश चंद्रशेखर, अ, सरकारी गवाह बनने के लिए उसने गृह मंत्रालय को पत्र, पत्र लिख दिया है। एक और जो शराब घोटाले की सबसे बड़ी नानी थी के कविता, वो ईडी के हथकंडे खड़पच्चे में फंसी हुई है और वो वहाँ से पूरी तरीके से केजरीवाल पर फट पड़ी हैं। यानी कि केजरीवाल एक नंबर का भ्रष्टाचारी था, उनकी पार्टी भ्रष्टाचारी थी, उनके साथ ये जो लोग हैं ये भी भ्रष्टाचारी थे। खुद Sanjay Singh तिहाड़ जेल से छूटकर आया है। <clears throat> तो यही Sanjay Singh, तिहाड़ी Sanjay Singh आरोप लगाता है कि इसने मंगलवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जिसमें कहा, आज मैं जो सच बताने वाला, बताने जा रहा हूं उसे सुनकर सब हैरान हो जाएंगे। दिल्ली का तिहाड़ जेल अरविंद केजरीवाल के लिए यातना गृह बन गया है। बताइए, यातना गृह तिहाड़ के अंदर जो भी व्यक्ति होता है वो एक तरीके की यातना ही के लिए जेल भेजा जाता है। किसी भी व्यक्ति को उसने जो कर्म किए होते हैं वो उसे यातना झेलने के लिए तिहाड़ जेल भेजा जाता है। इसमें कुछ नया नहीं है। अब हम बताते हैं कि यह आदमी किस तरीके का झूठ बोल रहा था, हम आपको पूरा पूरा क्लियर बताएंगे। आम आदमी पार्टी नेता Sanjay Singh ने केंद्र सरकार पर अटैक करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi 24 घंटे CCTV से अरविंद केजरीवाल की निगरानी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि एलजी का ऑफिस भी इसी काम में लगा हुआ है। संजय ने दावा किया कि दिल्ली के मुख्यमंत्री रोज तिहाड़ जेल में झाड़ू लगा रहे हैं। मंगलवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा, आज मैं जो सच बताने जा रहा हूं उसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। बहुत बड़ी बात बताइए, इतना बड़ा खुलासा हम आपको बताते हैं। तिहाड़ जेल में आ, मैं खुद करीब 24-25 साल का, मेरा 26 साल का क्राइम रिपोर्टिंग का कैरियर है। तिहाड़ जेल के अंदर जितने भी कैदियों के सेल बने हुए हैं उन सब सेल के अंदर एक CCTV कैमरे, एक दो CCTV कैमरे लगे हैं जिनसे कैदियों पर नजर रखी जाती है। ये कोई नई बात नहीं है। वहां पर अरविंद केजरीवाल को, सिर्फ अरविंद केजरीवाल भूल गए कि कैमरों से नजर रखी जा रही है। वहां पर जो भी कैदी जाएगा उसके लिए कोई अलग से व्यवस्था नहीं है। वहां पर ऑलरेडी पूरी CCTV कैमरे लगे हुए हैं। करीब एक हजार के आसपास CCTV कैमरे तिहाड़ जेल के सभी सेल्स में लगाए गए हैं। इसके अलावा जो सेल में जो भी व्यक्ति रहता है वो अपना काम खुद ही करता है, चाहे वो राजा हो या रंक हो, कोई भी हो, उसे अपना काम खुद कराना पड़ता है। इसमें झाड़ू लगाने का सवाल कहां से आ गया? इसमें CCTV से कैमरे से प्रधानमंत्री नजर रखेंगे, वो इतना बड़ा आदमी है। तिहाड़ में एक भ्रष्टाचारी बंद है, उसको किस तरीके से प्रचारित किया जा रहा है?
Sanjay Singh खुद तिहाड़ में छह महीने रह के आए हैं और वो बता रहे हैं कि बताइए उन पर नजर रखी जा रही है। आप पे भी तो नजर रखी जा रही थी, आपके लिए तो केजरीवाल ने कभी नहीं बोला कि Sanjay Singh पे नजर रखी जा रही है। कभी केजरीवाल ने ये, ये मुद्दा नहीं उठाया तिहाड़ दिल्ली के बाहर, तो आप इसको क्यों मुद्दा बना रहे हैं? क्या मुद्दा है ये? तिहाड़ जेल में सब जगह CCTV कैमरे लगे हैं, तो उसके लिए भी अनोखे थोड़े लगे हैं केजरीवाल के लिए। और झाड़ू लगाना, क्योंकि जो सेल में रहता है उसको झाड़ू भी अपना ही लगाना है, साफ सफाई भी अपनी करनी है, सारी चीजें अपने आप करनी है। ये तिहाड़ जेल का जेल में जेल मैनुअल का एक हिस्सा है। वहां पर सभी कैदी, वहां जो लोग कैदी बंद होते हैं उनको अपना काम स्वयं ही करना पड़ता है। इसके अलावा जेल मैनुअल के जितने भी नियम हैं उन सबको फॉलो करना पड़ता है। लेकिन तिहाड़ी Sanjay Singh किस तरीके से आरोप लगाकर इसको इसको लीड, अखबारों की लीड बनाने की कोशिश कर रहे हैं, सचमुच हैरान कर देने वाला है। क्योंकि एक तिहाड़ी जो खुद छह महीने तिहाड़ जेल में रहकर आया है और उस आदमी पर फिर से तलवार लटकी हुई है, क्योंकि अभी वो और कई मामलों में जेल जाने वाला है। तो इसके लिए वो अभी से किस तरीके का झूठ बोल रहा है, सचमुच झूठ पार्टी इसको नाम रखना चाहिए था, आम आदमी पार्टी की जगह ये झूठ पार्टी रखते तो ज्यादा अच्छा होता। <clears throat> कह रहे हैं साहब कि पीएम Modi उन पर निगरानी रख रहे हैं। बताइए, प्रधानमंत्री को कोई काम नहीं है, वो ऐसे एक, ओफ, क्या कहा जाए कि ऐसे चोर उचक्के जो भ्रष्टाचार करके बैठा है, शीश महल में रह रहा है, जिसने बात बात पे झूठ बोला, उसकी निगरानी करेंगे प्रधानमंत्री। कमाल का हिसाब है। और एलजी करेंगे, दो दो बड़े, उनको कोई काम नहीं है हिंदुस्तान में, यही काम करेंगे। तिहाड़ में बंद अरविंद केजरीवाल पर पीएमओ और एलजी ऑफिस 24 घंटे निगरानी रख रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi लिंक मंगाकर देखते हैं कि केजरीवाल क्या कर रहे हैं, आखिर इतनी निगरानी क्यों है, क्या देख रहे हैं, क्या देखना चाहते हैं, बताइए। लिंक मंगा रहे हैं प्रधानमंत्री। कौन सा फिर बीजेपी फिर जाएगी, मुझे लगता है कि कोर्ट जाएगी और कोर्ट में इस तिहाड़ी के खिलाफ फिर एक मुकदमा दर्ज करेगी कि वो लिंक दिखाए जहां से इसको ये खबर मिली है, क्योंकि लिंक कैसे प्रधानमंत्री को क्या लेना देना है, एलजी को क्या लेना देना है जो इसका लिंक मंगा के देखेगी। आखिर इतनी निगरानी क्यों है, क्या देख रहे हैं, क्या देखना चाहते हैं? अरविंद केजरीवाल को दवा मिली कि नहीं, खाना मिला कि नहीं, कितना पढ़ रहे हैं, कितना लिख रहे हैं, आप देखना क्या चाहते हैं? प्रधानमंत्री को 24 घंटे CCTV का लिंक क्यों चाहिए? बहुत बड़ा झूठ है भाई, क्या कमाल का झूठ बोल रहे हैं आप। ये देखना चाहते हैं कि अरविंद केजरीवाल कितने बीमार हुए, उनका स्वास्थ्य बिगड़ा कि नहीं बिगड़ा, इसको देखना चाहते हैं कि वह कितना टूटे, कितना मनोबल टूटा। एलजी भी इसी काम में लगे हुए हैं।
दिल्ली का काम छोड़कर यह देखने में लगे कि अरविंद केजरीवाल को कितनी प्रताड़ना दी जा रही है। कमाल का काम, कमाल का झूठ, कमाल की बातें, झाड़ू लगाने से लेके CCTV कैमरों के लिंक तक, सचमुच ये राजनीति का जो पतन इस समय अरविंद केजरीवाल एंड कंपनी की चोर मंडली द्वारा जो देखने को मिल रहा है, हमने आज तक राजनीति का इतना बड़ा पतन कभी नहीं देखा। बहुत सारी चीजें इस तरीके की जो चल रही हैं और सबसे बड़ी बात है कि जो ये झूठ बोल रहे हैं, कुछ लोग कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस झूठ पर भी तालियाँ बजा रहे हैं, जो समझना नहीं चाहते कि व्यवस्था किस तरीके की है, प्रशासनिक व्यवस्था किसका नाम है, ये सारा कोई जानना नहीं चाहता। कई लोग हैं जो इस पर भी ताली बजाने की कोशिश करते हैं। पहले तो हम आपको ये चीज बहुत क्लियर बता देते हैं कि ये कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते हैं। आम आदमी पार्टी के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का कल्चर नहीं है। ये वो चोर लोग हैं जो कभी मीडिया के थ्रू ही आए थे। बहुत सारे मीडिया के बड़े नाम, मैं उनको नाम लेकर अपनी जवान गंदी नहीं करना चाहते। एक समय पे रामलीला मैदान में बैठकर केजरीवाल की दी हुई शराब पिया करते थे। उन्होंने जिस तरीके से केजरीवाल को प्रोजेक्ट किया वो सब बड़ा दुखदाई था। आज वही सब जो पत्रकार थे उनको निकाल के बाहर फेंक दिया आम आदमी पार्टी ने, और आम आदमी पार्टी ने पत्रकार वार्ता जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो करनी बंद कर दी। इसके लिए मैं आपको एक वीडियो भी डालूँगा। पिछले दिनों मैंने खुद वो शूट किया था और उस वीडियो को डालूँगा तो हंगामा मच जाएगा, क्योंकि इनका एक, एक नेता, एक बड़ा नेता जो बड़ा आजकल बोलता है, वो आदमी खुद एक बड़े चैनल की महिला पत्रकार को बोलता है कि मुझे आपसे बात नहीं करनी है और आ, मैं तो केवल ये अपने एक जो एक चैनल है उसी को ये देता है बाइट। तो इनका इन्होंने ये सब बंद कर रखा है। ये अपनी बाइट बनाते हैं, अपनी वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं और सर्कुलेट कर देते हैं। पहले तो मैं ये आपको कंफ्यूजन दूर कर दूँ कि यहाँ पर कोई सवाल नहीं कर सकता है, यानी कि ये पत्रकारिता के सबसे बड़े दुश्मन हैं। दूसरा मैं आपको ये बता दूँ कि ये जो झूठ बोलते हैं उस झूठ के आधार पर ये लीड अखबारों में, मीडिया में लेना चाहते हैं, क्योंकि उसके एवज में ये पेड न्यूज देते हैं सबको और उस पेड न्यूज के थ्रू ये अपनी खबरें छपवाने की कोशिश करते हैं। लेकिन जो सिस्टम है, हम आपको ये सारी चीजें पॉइंट टू पॉइंट इसलिए बताते हैं कि जो व्यवस्था है वो व्यवस्था आज से नहीं है।
पचासों साल से जब से तिहाड़ जेल बनी है तब से व्यवस्था है और उसके अलावा 2018 में जब अरविंद केजरीवाल ने जेल मैनुअल में बदलाव की, कई बदलाव किए थे, तो तब भी ये व्यवस्थाएँ ऐसे की ऐसी ही थी। तो आखिर आज ये किस आधार पर जनता से झूठ बोलने की कोशिश कर रहे हैं? आप समझिए, सेल के अंदर CCTV कैमरे लगे हैं, वहाँ पर बाकायदा एक कंट्रोल रूम है, कंट्रोल रूम से सभी कैदियों को वॉच किया जाता है 24 घंटे। इसके अलावा जो साफ सफाई का काम, झाड़ू लगाने का काम, हर काम उस कैदी को ही करना होता है जो वो उस सेल, सेल के अंदर रह रहा होता है। आपको एक बात और बताते हैं, एक बार ढील दी गई थी जब डीजीपी संदीप गोयल थे, जिन्हें सस्पेंड कर दिया गया है। वो डीजीपी संदीप गोयल के कार्यकाल में सत्येंद्र जैन अपने सेल के अंदर बाकायदा मसाज करते हुए पकड़े गए थे। ये कैमरे तब भी थे, तब भी ये कैमरे थे। इन्हीं कैमरों में, इन्हीं CCTV कैमरों में सत्येंद्र जैन मसाज कराते हुए पकड़े गए थे, मसाज ले रहे थे। और वही उन्हीं कैमरों में अब अरविंद केजरीवाल आम खाते हुए पकड़े गए। तो ये कैमरे कहाँ से नजर रखी जा रही है सर? कैमरे तो पहले से ही लगे हुए हैं CCTV, और हर सेल में खुद ही काम करना होता है। ये सत्येंद्र जैन नहीं है जो जेल मंत्री थे और जेल के अंदर थे और उनके चंपू वहाँ पर उनके सेल की साफ सफाई करते थे और मसाज किया करते थे उनकी। बहुत बड़ी बात है, झूठ परोसने की जो पॉलिटिक्स चल रही है, ये राजनीति का सबसे बड़ा पतन है जो आम आदमी पार्टी ने कई इसमें कीर्तिमान स्थापित किए हैं। बहरहाल, अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें, और अगर आप हमें आर्थिक रूप से मदद करना चाहते हैं तो हमारे चैनल के क्यूआर कोड को स्कैन करके या फिर हमारे चैनल के सुपर थैंक्स बटन को दबाकर हमें आर्थिक रूप से मदद भी कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।